Jammu और Kashmir में इलेक्शन का माहौल गर्म हो चुका है, जहां पर पहला फेज 18 सितंबर को होने जा रहा है। टोटल 219 कैंडिडेट्स इस फेज में अपने भाग्य को आजमाने वाले हैं। यहाँ पे हम आपको बता दें कि जो वोटिंग है वो 18 सितंबर को जैसे कि होने वाली है, उससे पहले जो लास्ट डेट ऑफ नॉमिनेशंस था वो भी अब बंद हो चुका है। इसी के साथ आज हम आपको बताएंगे कि किस कैंडिडेट के पास कितनी संपत्ति है, उन्होंने कितनी लाइबिलिटीज़ या एसेट्स जो एफिडेविट होता है उसमें दिखाए हैं, उसके साथ क्या कुछ क्वालिफिकेशंस हैं और साथ ही में हम बताएंगे कि कुछ जो कैंडिडेट्स हैं कौन रिचेस्ट है और कि उन्होंने लोएस्ट संपत्ति अपनी शो की हुई है। एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म यानी एडीआर की रिपोर्ट ने एक चौंकाने वाली तस्वीर सामने रखी है, जिसमें 50% से ज़्यादा कैंडिडेट्स crorepatis हैं। इसका मतलब आधे से ज़्यादा कैंडिडेट्स ने अपने एसेट्स 1 करोड़ से ज़्यादा डिक्लेयर किए हैं। एवरेज एसेट्स का जो कैलकुलेशन किया गया वो लगभग 3 करोड़ का है। इन Jammu and Kashmir assembly elections में रिचेस्ट कैंडिडेट जो हैं वो पीडीपी पार्टी से सबसे ज़्यादा सामने आ रहे हैं, जहां 21 में से 18 कैंडिडेट्स यानी 86% ने 1 करोड़ से ज़्यादा के एसेट्स डिक्लेयर किए हैं। वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस के 16 कैंडिडेट्स यानी 89%, बीजेपी के 11 कैंडिडेट्स यानी 69%, कांग्रेस के 8 और साथ ही में आपके एक जो कैंडिडेट हैं उन्होंने अपने आप को crorepatis घोषित किया है। ये हम आपको बता रहे हैं कि फर्स्ट फेज में जिन कैंडिडेट्स का डाटा आया है सामने, अगर हम फेज 1 के सभी कैंडिडेट्स को देखें तो एवरेज जो एसेट्स हैं 3 करोड़ के आसपास हैं। लेकिन जब पॉलिटिकल पार्टीज के कैंडिडेट्स का एनालिसिस किया गया तो जेकेपीडीपी के कैंडिडेट्स की एवरेज एसेट्स 7.93 करोड़ थी, जेकेएनसी की 5.87 करोड़, बीजेपी की 4.47 करोड़, वहीं पे आईएनसी यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस के 4.35 करोड़ और आप कैंडिडेट्स के एसेट्स लगभग 49.33 लैक्स हैं। सबसे ज़्यादा एसेट्स वाले टॉप 3 कैंडिडेट्स में सबसे पहले आते हैं अब्दुल गफर सोफी, जो पीडीपी के कैंडिडेट हैं और अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट से अनंतनाग वेस्ट से कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। उनके एसेट्स का टोटल अमाउंट है 66 करोड़ से ज़्यादा, जो मूवेबल और इमूवेबल एसेट्स मिलाकर है। दूसरे नंबर पे हैं इम्तियाज अहमद शान, जो पीडीपी के ही हैं और साथ ही में बनिहाल कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़ रहे हैं, जिनके एसेट्स हैं 34 करोड़ से भी ज़्यादा। तीसरे नंबर पर आते हैं रफ़ी अहमद मीर, जो अपनी पार्टी के हैं और पहलगाम से कंटेस्ट कर रही हैं। उनके एसेट्स लगभग 32 करोड़ के आसपास हैं। वहीं अगर हम सबसे कम एसेट वाले कैंडिडेट की बात करें तो जावेद अहमद शोपान, जो पुलवामा से इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं, उन्होंने सिर्फ 5000 रुपए के एसेट्स डिक्लेयर किए हैं। रियाज अहमद सोफी, जो दुरू से कंटेस्ट कर रहे हैं, उसके पास सिर्फ 10,000 रुपए के एसेट्स हैं। उसी के साथ आपके जो फयाज अहमद सोफी भी पुलवामा से इलेक्शन लड़ रहे हैं, जिनके एसेट सिर्फ 10,000 हैं।
कैंडिडेट्स की लाइबिलिटी का भी एनालिसिस किया गया है और प्यारे लाल शर्मा जो इंदरवाल कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनके टोटल लाइबिलिटी सेवन करोड़ से ज़्यादा है, जो उनके टोटल एसेट का काफ़ी बड़ा हिस्सा है। इम्तियाज़ अहमद शान और शबीर अहमद कुल्ले के भी लाखों में लाइबिलिटीज़ हैं। education के मामले में 47 परसेंट कैंडिडेट्स का education लेवल केवल फिफ्थ से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के बीच है, जबकि 49 परसेंट कैंडिडेट्स ग्रेजुएट या उससे ऊपर की डिग्री लेकर हासिल की हुई है जिन्होंने। खास बात यह है कि तीन कैंडिडेट्स इलिटरेट हैं और सिर्फ फाइव डिप्लोमा होल्डर्स हैं। एज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो 70 परसेंट कैंडिडेट्स की एज 25 से 40 के बीच है, जो टोटल 32 परसेंट है। सबसे ज़्यादा 49 परसेंट कैंडिडेट्स की एज 41 से 60 इयर्स के बीच है और 61 से 80 इयर्स के कैंडिडेट्स की संख्या 19 प्रतिशत है। यानी ये इलेक्शन एक अच्छी मिक्सचर दे रहा है यंग और एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट्स का। जेंडर के मामले में हालत कुछ खास नहीं है, सिर्फ नौ वुमेन कैंडिडेट्स इलेक्शन में खड़ी हैं जो फर्स्ट फेज में हो रही हैं, जो कि टोटल सिर्फ फोर प्रतिशत है। ये जेंडर गैप एक सीरियस मुद्दा है जो इलेक्शन रिफॉर्म्स के टाइम पर उठाना बहुत ज़रूरी है। सबसे बड़ा शौक तब लगता है जब एडीआर रिपोर्ट में ये पता चला कि 219 में से 36 कैंडिडेट्स ने अपने अगेंस्ट क्रिमिनल केसेस डिक्लेयर किए हैं, जिसमें 25 कैंडिडेट्स पर सीरियस क्रिमिनल चार्जेस हैं। इसमें से कुछ केसेस तो अटेम्प्ट टू मर्डर जैसे सीरियस इश्यूज से भी जुड़े हुए हैं और यहाँ पर आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट्स सबसे ज़्यादा क्रिमिनल केसेस के साथ सामने आए हैं। जब पार्टी वाइज एनालिसिस किया गया तो पता चला कि पीडीपी के 19 परसेंट कैंडिडेट्स, एनसी के 22 परसेंट कैंडिडेट्स, बीजेपी के 6 परसेंट कैंडिडेट्स, कांग्रेस के 11 percent candidates, democratic progressive Azad party के 14 परसेंट और आपके 43 परसेंट कैंडिडेट्स ने अपने खिलाफ क्रिमिनल केसेस डिक्लेयर किए हैं। सीरियस क्रिमिनल केसेस के मामले में भी यही पार्टीज इंक्लूड हैं। ये तो सिर्फ पहले फेज का है, लेकिन ये डाटा एक नज़र देता है कि Jammu Kashmir के असेंबली इलेक्शंस में किस तरह से जो पार्टिसिपेशंस है वो हो रही हैं और जो भी डाटा था वो हमने आपके सामने अपने न्यूज़ चैनल के माध्यम से रखा। इसी तरह की और भी अपडेट्स जानने के लिए देखते रहिए JK news today. Video journalist Kakaram के साथ मैं हिमानी कंधारी।